Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों आइए आज देखते हैं government of India ministry of defence के अंतर्गत C R C A O C centre का जो पोस्ट वैकेंसीज निकली हुई हैं इसके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, जिससे समय समय पर आपको गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। फ्रेंड्स आइए यहाँ पे देखते हैं सीरियल नंबर वन पे applications are invited from eligible candidates for material assistant M A की पोस्ट के लिए। और इसमें दोस्तों यहाँ पे देख लें ऑल पोस्ट वैकेंसीज है, all India service liability and candidate selected will be under probationary period of two years. दो साल का प्रोबेशन पीरियड रखा जाएगा और ये अखिल भारतीय सेवा दायित्व के रूप में आपको कार्य करना होगा यहाँ पे material assistant के रूप में। अब आइए देखते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखें material assistant की जो नंबर ऑफ वैकेंसीज जो टोटल हो रही हैं वो हो रही हैं फोर वन नाइन, चार सौ उन्नीस पोस्ट हो रही हैं। और इसमें जो पे स्केल का लेवल रखा गया है उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ का सेवन सी पी सी के आधार पर पे स्केल का लेवल रखा गया है। दोस्तों इसके बाद आपको डी ए और जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो रूल्स एंड रेगुलेशन होंगे उसके अनुसार आपकी सैलरी बनेगी। अब आइए देख लेते हैं इसमें कि मध्य प्रदेश में कितनी पोस्ट हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखें इसका जो रीजन रखा गया है सेंट्रल वेस्ट रखा गया है। यहाँ देखिए सेंट्रल वेस्ट, इसमें मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड को एक साथ रखा गया है और तीनों को मिला के एक सौ पचासी, one hundred eighty five material assistant की वैकेंसी रखी गई है। अब आइए देखते हैं इसमें इसेंशियल क्वालिफिकेशन, एज लिमिट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे material assistant के लिए आपकी एज अठारह से सत्ताईस साल के बीच में होनी चाहिए और यहाँ पे एज रिलैक्सेबल भी है जो पैरा फाइव बिलो में है, जो गवर्नमेंट्स के रूल रेगुलेशन होते हैं उसके अनुसार यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा ही मिलेगा। अब आइए देखते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। दोस्तों इसको ध्यान से देखिएगा तो <clears throat> इसमें कह रहा है ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन, किसी भी विषय से आपका स्नातक होना चाहिए फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से, अथवा diploma in material management, material management में आपके पास डिप्लोमा हो, या diploma in engineering in any discipline, या कि इंजीनियरिंग के किसी भी डिसिप्लिन में आपका डिप्लोमा हो। इसमें दोस्तों तीन कंडीशन रखी हुई है, या तो आप ग्रेजुएट हों, या कि मटेरियल मैनेजमेंट में आपका डिप्लोमा हो, या कि इंजीनियरिंग के किसी भी सब्जेक्ट के साथ आपका डिप्लोमा हो, चाहे वो इलेक्ट्रिकल हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, सिविल हो, मैकेनिकल हो, इनमें जो डिप्लोमा होता है, यदि इनमें से किसी एक में भी डिप्लोमा है तो आप material assistant के लिए एलिजिबल हैं। ये तीन यहाँ पे दी हुई हैं।
और यहाँ पे कुछ नोट्स भी दिया हुआ है, इसको आप डाउनलोड करके देख लीजिएगा। यहाँ पे और लिखा हुआ है कि B Tech degree diploma in engineering awarded by IGNOU. दोस्तों यदि आपने इग्नू से भी करके रखा है, यहाँ देखिए B Tech degree diploma in engineering awarded by IGNOU to the student who were enrolled up to academic year 2009 and 10 shall be treated as valid. ये भी वैलिड होंगे यदि आपने 2009-10 के एकेडमिक सेशन में किया हुआ है। अब आइए और इसमें देखते हैं प्रमुख बिंदु। दोस्तों यहाँ पे हम आपको और बताना चाहेंगे, यदि आपको अप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है तो आपको इस वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, A O C recruitment dot G O V dot in. अब यहाँ पे जो पैरा फाइव दिया हुआ है, एज रिलैक्सेशन का दिया हुआ है, इसको आप देख लीजिए। अब हम सीधे चलते हैं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो गया, एज हो गया, सैलरी हो गई। अब हम आइए देखते हैं इसका पेज नंबर ये सात। इसमें दोस्तों हम सिलेबस देखेंगे for post of in pay level graduate level standard. इसमें आप देखिए आपका जो रिटन टेस्ट होना है किस बेस पे होना है, तो आपका होगा जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग पचास क्वेश्चन रहेंगे, न्यूमेरिक एप्टीट्यूड रहेगा twenty five question, general awareness twenty five question, English language and comprehensions ये होंगे फिफ्टी। इस तरह से होगा total number of question one fifty and total marks होंगे वन फिफ्टी। यहाँ पे एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा जो मैंने थोड़ी देर पहले देखा है निगेटिव मार्किंग का, तो आप यहाँ पे देख लीजिए point two five marks for each wrong answer, यहाँ पे आपको निगेटिव मार्किंग होगी। यदि आप सिलेबस की बात करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का ये सिलेबस भी दिया हुआ है। It would include question of both verbal and non verbal type. General intelligence and reasoning का है problem solving analysis, judgement, decision making, virtual memory, discriminating observation, relationship, concept, ये सारी चीज़ें आपका जनरल इंटेलिजेंस में दिया हुआ है। फिर न्यूमेरिक एप्टीट्यूड में the paper will include question on problem and relating number system, computation, <clears throat> whole numbers, decimals, fractions, relationship between numbers, fundamental arithmetical question, ratio, proportion, average, interest, profit loss, discount, tables, graphs, mensuration, time and distance, ratio and time, time and work etcetera. फिर आता है दोस्तों जनरल अवेयरनेस का, तो इसमें आप देख लीजिए यहाँ पर जो डे टू डे जो रहेंगे वो तो होंगे ही इसमें, और यहाँ पे आपको पढ़ना होगा लास्ट में स्पोर्ट्स है, history, culture, geography, economic, Seen general policy including Indian constitution, scientific research etcetera. English language में आपको देखना होगा ये सारी चीज़ें, जैसे spotting the error, fill in the blank, synonyms, antonyms, spelling, detecting misspelled word, idioms and phrases, one word substitution, improvement of sentence, active passive voices, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी होंगी इसमें। तो दोस्तों जो मुख्य मुख्य बिंदु थे वो मैंने आपको बताया। आपको जो ए, ए ओ सी रिक्रूटमेंट की जो वेबसाइट है उसमें जाना होगा और वहाँ पे आपको फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा। पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, इसके बाद आ, फिर फॉर्म अप्लाई करने का जो एप्लीकेशन खुलेगा वहाँ पे आप अपना फॉर्म सबमिट करेंगे। दोस्तों मैं बता दूं आपको 12 नवंबर इसकी लास्ट डेट है, जो हम थंबनेल में मेंशन कर देंगे। 12 नवंबर इसकी लास्ट डेट रहेगी और 12 नवंबर लास्ट डेट रहेगी। और यदि हम एग्ज़ाम सेंटर की बात करें तो आपका जबलपुर मध्य प्रदेश में इसका एग्ज़ाम सेंटर रहेगा। मैंने एग्ज़ाम सिटीज़ में देखा है। फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।